दोस्तो विपक्ष तुष्टिकरण की राजनीती में इत्ता अंधा हो चुका है कि उसे ये बात समझी नहीं आ रही है कि देश की एकता और अखंटिता नाम की भी कोई चीज होती है। वक्षी दलों की सरकारे लगातार हिंदूों से उनका हक छीनने का काम कर रही है। कैसे बताते हैं आपको। भूमिका निभाने वाली एक करोड की आबादी वाले वोट पैंक पर बीजेपी के बढ़ते प्रभाव से सतरक टीमसी डामज कंट्रोल करते हुए ममता की डोर से बांधने का प्रयास कर रही थी। लेकिन C.E.A. लागू कर बीजेपी ने ममता बिनर्टी की नजर में बैठे एक बड़े वोट बैंक पर जैसे सोर्जिकल स्ट्राइक कर डाली है। अब बीजेपी ने इस कदम से तिल मिलाई ममता बिनर्टी ने C.E.A. का फिरोत किया है और C.E.A. को चुनावी हत्खंडा कराड दे लिया है। उन्होंने कहा C.E.A. बीजेपी त्वारा दिखावा किया जाने का एक हत्खंडा है और वास्तव में मदवान से पहले ये एक लॉलिपॉप है। ऐसे में सवाल उठता है कि नागरिकता संशोधन कानून का चुनावी कनेक्शन क्या है और क्या इससे ममता बिनर्टी और चुनावों में घाटा और बीजेपी को फायदा हो सकता है। और नाम शुद्र समुदाए के हिंदू शरनार्थियों को फायदा हो जाएगा। बंग्रदेश से लगी अंदराश्ट्री सीमा के पास के जिलों में इन समूहों का बसाओ है और ये लंबे समय से भारते नागरिकता की मांग करते आ रहे हैं। बीजेपी ने 2019 के घोशना पत्रों में सीए लागू करने का वादा किया था। बंगाल में ना दिया और उत्तर 24 पर करना जिलों की कम से कम पांच लोग सवाई सीटों पर सीए कानून का प्रभाव पड़ सकता है। इसके अलावा राजिक के उत्तरी हिस्से की दो सी तीन सीटों पर भी चुनावी असर देखने को मिल सकता है। सत्ता में आने पर ये वोट त्रणमूल कॉंग्रेस की ओर से स्थानांतरित हो कया था और अब ये वोट बीजेपी की ओर जाता दिख रहा है। 2019 के लोकसभा चुनाव में गोगाउं और राना घाट सीट पर बीजेपी को जीत मिली थी। 2019 के चुनावों से एन पहले पियमोदी ने मतवा समुदाई के बीच जाकर उन्हें समुदित किया था। इसी तरह उतरी बंगाल के जिस इलागे में राजवनशी और नामशुद्र समुदाई की आबादी का वसाव है। वहाँ भी बीजेपी ने 2019 में तीन सीटों पर जीत दर्च की थी। जलपाई गुडी, कूच विहार और बालूर घाट संसदिय सीट पर इन हिंदु शरणार्थियों की आबादी करीब 40 लाख के उपर है। ऐसे में ये C.E.A. की वज़े से बंगाल में करोडो वोट सीधे बीजेपी के खाते में जाएंगे। यही वज़ा है कि ममता बनल जी C.E.A. लाकू होने से बॉखला गई है। और भी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।